दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि Yono sbi से बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट kaise nikale। सिर्फ दो मिनट में ही आप Yono sbi से अपने बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। एक साल पुरानी भी स्टेटमेंट आप Yono sbi से निकाल सकते हैं। तो कैसे निकालते हैं Yono sbi से अपने बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट, इसके बारे में आज मैं आपको जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
Yono sbi से बैंक की स्टेटमेंट download करने के लिए आप Yono sbi application को ओपन करेंगे और आप एप्लीकेशन में लॉगिन कर लेंगे। आपके सामने दोस्तों Yono sbi application का कुछ इस टाइप का यूजर इंटरफेस खुल के आ जाएगा। Yono sbi से बैंक की स्टेटमेंट download करने के लिए यहाँ पर आपको अकाउंट का ऑप्शन दिखाई देगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब आप नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको अकाउंट नंबर और अकाउंट बैलेंस की डिटेल दिखाई देगी। जितने भी आपके SBI में अकाउंट होंगे यहाँ पर आपको डिटेल दिखाई देगी। तो जिस भी अकाउंट की दोस्तों आप बैंक की स्टेटमेंट download करना चाहते हैं तो सिंपल सा आप उस अकाउंट पे क्लिक कर देंगे। अब आप दोस्तों नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। अगर आप दोस्तों अपने बैंक अकाउंट की सिर्फ ट्रांजैक्शन की डिटेल देखना चाहते हैं तो आप यहां से अपने बैंक अकाउंट की ट्रांजैक्शंस की डिटेल देख सकते हैं। लेकिन अगर आप दोस्तों अपने बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट को download करना चाहते हैं तो आप download भी कर सकते हैं। download करने के लिए यहाँ पर आपको दिखाया गया यूजर कैन व्यू और download email only up to 150 transaction. तो आप अपनी पीडीएफ फाइल में दोस्तों बैंक की स्टेटमेंट को download भी कर सकते हैं, नहीं तो आप अपनी ईमेल आईडी पे स्टेटमेंट मंगा भी सकते हैं। लेकिन आप यहाँ पर दोस्तों 150 ट्रांजैक्शन की डिटेल को ही आप यहाँ पर स्टेटमेंट को download कर सकते हैं या फिर अपनी ईमेल आईडी पे मंगा सकते हैं। अगर आपने डेढ़ साल में या फिर एक साल में 150 ट्रांजैक्शन कंप्लीट किए होंगे तो आप एक साल की, डेढ़ साल की बैंक की स्टेटमेंट आप download कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने दोस्तों दो महीने में यहाँ पर 150 ट्रांजैक्शन कंप्लीट कर लिए होंगे तो आप सिर्फ दो महीने की यहाँ पर बैंक की स्टेटमेंट आप download कर सकते हैं। download करने के लिए स्टेटमेंट को यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाए गए हैं दोस्तों। पहला आपको यहाँ पर पासबुक का ऑप्शन दिखाया गया, दूसरा आपको यहाँ पर ईमेल का ऑप्शन दिखाया गया। तो ईमेल पे दोस्तों बैंक की स्टेटमेंट मंगाने के लिए आप ईमेल पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं mail has been sent to your registered email ID. तो आपकी ईमेल आईडी पे बैंक की स्टेटमेंट सेंड की जा चुकी है। अगर आपकी दोस्तों आपके बैंक अकाउंट में ईमेल आईडी रजिस्टर्ड नहीं है तो आप दोस्तों अपनी बैंक की स्टेटमेंट पीडीएफ फाइल में download कर सकते हैं। तो सिंपल सा फर्स्ट में आपको पासबुक का ऑप्शन दिखाई देगा, आप इस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी बैंक की स्टेटमेंट पीडीएफ फाइल में download हो चुकी है सक्सेसफुली। अब आप ओके करेंगे और आप अपनी बैंक की स्टेटमेंट देखने के लिए दोस्तों आप अपनी ईमेल आईडी को ओपन कर लेंगे। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं Yono sbi की तरफ से हमारे पास स्टेटमेंट आ चुकी है, तो हम इसको ओपन कर लेंगे। ईमेल को ओपन करते ही जो आपके यहाँ पर दोस्तों अकाउंट की स्टेटमेंट है वो पासवर्ड प्रोटेक्टेड है। तो पासवर्ड में आपको यहाँ पर फॉर एग्जांपल दिखाया गया है, आपको अपनी date of birth at the rate last four digit आप रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर का यूज करना है। यहाँ पर आपको फॉर एग्जांपल दिखाया गया है, आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ की डेट और मंथ और at the rate plus last के मोबाइल नंबर के लास्ट के चार अंक आपको यूज करना है, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाया गया है। तो हमारी यहाँ पर अकाउंट की स्टेटमेंट आ चुकी है, हम इसको download कर लेंगे।
तो यहाँ पर आपको पासवर्ड एंटर करना है और आप ओपन करेंगे। ओपन करते ही यहाँ पर आपको आपके बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट दिखाई देगी। 150 ट्रांजेक्शन की आपको यहाँ पर बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट दिखाई देगी। इसके बाद दोस्तों आपके एक बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट पीडीएफ फाइल में आई होगी। इसके लिए दोस्तों आप फाइल मैनेजर को ओपन करेंगे। फाइल मैनेजर में आने के बाद दोस्तों आपको रिसेंट पे क्लिक करना है। जहाँ पर भी आपको रिसेंट दिखाई दे आप उस पर क्लिक करेंगे और जहाँ पर भी आपको डाउनलोड मैनेजर का ऑप्शन दिखाई देगा आप उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी अकाउंट की स्टेटमेंट आ चुकी है पीडीएफ फाइल में, तो हम इसको ओपन करेंगे। यहाँ पर भी दोस्तों आपकी जो पीडीएफ फाइल है पासवर्ड प्रोटेक्टेड है, आपको यहाँ पर पासवर्ड इंटर करना है और आप ओपन करेंगे। और ओपन करते ही दोस्तों आपको यहाँ पर आपके बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट दिखाई देगी। कंप्लीट आपको यहाँ पर 150 ट्रांजैक्शन की बैंक की स्टेटमेंट दिखाई देगी। अगर आप अपने बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट को प्रिंट करना चाहते हैं तो आप ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। आप यहाँ से सेंड फाइल भी कर सकते हैं, आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और आप यहाँ से प्रिंट भी कर सकते हैं। नहीं तो आप अपने अकाउंट की स्टेटमेंट को आप पीडीएफ फाइल में सेव कर लेंगे। तो ऐसे दोस्तों आप Yono sbi से अपने बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट को डाउनलोड भी कर सकते हैं और अपनी ईमेल आईडी पे मंगा सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।